Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Delhi Capitals versus Mumbai Indians IPL match जो कि खेला जाएगा ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से प्लेयर हैं जो अवेलेबल हैं, कौन से अवेलेबल नहीं हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट कैप्टन चॉइस कौन रहने वाला है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो बात करते हैं वेन्यू की। सो ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में मैच खेले जाने, जाने वाला है। ये आफ्टरनून मैच है। यहां पर वैसे अगर बात करें पिच रिपोर्ट की, सो आइडियली ये बैटिंग के लिए काफी अच्छा रहता है और सेकंड इनिंग में मतलब नाइट गेम में जो है ना यहां पर ड्यू फैक्टर आती है, लेकिन क्योंकि यहां पर ये आफ्टरनून मैच है सो ड्यू फैक्टर का जो है वो इतना रोल अब नहीं रहेगा, आफ्टरनून मैचेस में नहीं रहता। सो यहां पर आपको अच्छे रन देखने को मिल सकते हैं। यहां पर अभी तक टोटल जो है ग्यारह Ipl के मैचेस हुए हैं, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए छह बार टीम छह बार टीम जो है वो जीती है और चेस करते हुए पांच बार टीम जीती है। एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर है वो 147 है और हाईएस्ट स्कोर जो है और लोएस्ट स्कोर जो है दोनों ही Mumbai Indians का है। हाईएस्ट है 212 पे 6 और लोएस्ट जो है वो 115 है। सो अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये है हमारा Telegram channel fantasy fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं यहां पर प्रोबेबल प्लेइंग 11 की। सो यहां पर दिल्ली की तरफ से ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे टिम सिफर्ट, डेविड वार्नर क्योंकि अवेलेबल नहीं है, सो टिम सिफर्ट ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे पृथ्वी शॉ के साथ। फिर यहां पर वन डाउन मनदीप सिंह और के एस भरत में से कोई हो सकता है, लेकिन यहां पर क्योंकि मिचेल मार्श जो है वो अभी अवेलेबल नहीं है, सो मुझे लगता है कि के एस भरत के ज्यादा चांसेस हैं, वन डाउन आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। ऋषभ पंत है, रोवमान पॉवल है, सरफराज खान है, चाहे तो टीम जो है सरफराज की जगह ललित यादव को भी खिला सकती है, अक्षर पटेल है, शार्दुल ठाकुर है, यहां पर कुलदीप यादव या चेतन सकारिया, मुझे लगता है कुलदीप यादव खेल सकते हैं ये वाला मैच, इवन दो चेतन सकारिया भी काफी अच्छे बॉलर है, बट कुलदीप यादव को खेलना चाहिए। अब दो प्लेयर की बात कर लेते हैं, मुस्तफिजुर रहमान और लुंगी एंगिडी। आप सबको पता है इनकी अभी रिसेंटली सीरीज चल रही थी, तो दोनों प्लेयर जो है वो मुंबई आ चुके हैं आज यानी कि 25 तारीख को। और यहां पर अगर वैसे देखा जाए रूल, जो क्वारंटीन का रूल क्या है, सो क्वारंटीन का Ipl का रूल ये है कि तीन दिन का जो है क्वारंटीन रूल होता है, लेकिन मैंडेटरी क्वारंटीन है तीन दिन का। लेकिन यहां पर अगर प्लेयर जो है वो ऑलरेडी सीरीज से आ रहा है, यानी कि वो ऑलरेडी एक बबल में है, सो उनके लिए वो लागू नहीं होता, इनके सिर्फ टेस्ट होने हैं। सो अगर टेस्ट की रिपोर्ट टाइम पे आ जाती है सो दोनों ये मुस्तफिजुर रहमान और लुंगी एंगिडी आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बात करते हैं Mumbai Indians की। सो रोहित शर्मा यहां पर ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे ईशान किशन के साथ। सूर्य कुमार यादव जो है डाउटफुल रहेंगे इस मैच के लिए क्योंकि अभी भी वो एनसीए में है, उनकी इंजरी हो गई थी, सो अभी भी वो रिकवर कर रहे हैं। और रोहित शर्मा ने भी यही बोला है, अभी जो उनकी उन्होंने बात करी है वो यही बताया है कि वो आ, देखो उन्हें अभी अवेलेबिलिटी का खुद नहीं कुछ कह सकते हो कि खेलेंगे या नहीं, वो कोशिश कर रहे हैं कि वो जल्दी से जल्दी जो है वो यहाँ पर इनके साथ टीम में जुड़ जाएं, लेकिन पहले मैच में मुझे चांसेस कम लग रहे हैं कि सूर्य कुमार यादव जो है वो अवेलेबल हो पाएंगे। सो उनकी जगह जो है अनमोलप्रीत सिंह को टीम जो है वो चांस दे देगी। यहाँ पर तिलक वर्मा है, टिम डेविड है, कैरन पोलार्ड है, डैनियल सैम्स है, जसप्रीत बुमराह, टाइमल मिल्स, जयदेव उनादकट और मुरुगन अश्विन आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की। सो हेड टू हेड काफी हद तक जो है वो क्लोज चल रहा है। Delhi Capitals जो है चौदह मैच जीती है और मुंबई ने जीते हैं यहाँ पर सोलह। लास्ट ईयर की बात करें तो दोनों मैच जो है लास्ट ईयर दिल्ली ने जीते थे अगेंस्ट मुंबई। मोस्ट रन्स की बात करें तो रोहित शर्मा के हैं यहाँ पर 684, फिर आता है पोलार्ड 360, फिर ऋषभ ऋषभ पंत जो है वो आते हैं 332, यहाँ पर सूर्य कुमार यादव 285 और ईशान किशन 263। लेकिन ईशान किशन का एवरेज जो है ना, बैटिंग एवरेज अगेंस्ट यहाँ पर दिल्ली वो है 65 का, जो काफी अच्छा है, सो ध्यान रखना है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो ऋषभ पंत के हैं 78 not out यहाँ पर, फिर रोहित शर्मा की तीन हाफ सेंचुरी है और ईशान किशन ने भी बहत्तर रन यानी 72 रन की नाबाद पारी खेली हुई है। मोस्ट विकेट्स, क्योंकि टीम जो है इस बार काफी चेंज हो गई है, बॉलिंग जो है सो बुमराह आते हैं बीस विकेट, उसके बाद आते हैं कैरन पोलार्ड जिन्होंने सात विकेट निकाले हैं। तो यहां पर दिल्ली की तरफ से हमें ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे टिम सिफर्ट। आ, काफी अच्छा खिलाड़ी है, ये आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी चॉइस बन सकता है क्योंकि अटैकिंग क्रिकेटर है, कीपिंग नहीं करेंगे, कीपिंग जो है विकेट कीपिंग में मेंशन है लेकिन विकेट कीपर जो है ऋषभ पंत ही होंगे। सो एज अ फील्डर आपको फील्डिंग करेंगे, विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, लेकिन एक अच्छी आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकती है क्योंकि प्लेयर अच्छा है, ज्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे। ग्रैंड लीग के लिए भी आपके लिए काफी अच्छी चॉइस बन सकती है। पृथ्वी शॉ की बात करें, ग्रैंड लीग की कैप्टन चॉइस नंबर वन बन जाते हैं क्योंकि पृथ्वी शॉ जिस तरीके का खिलाड़ी है इनका कोई भरोसा नहीं रहता। ये वैसा खिलाड़ी है कि ये बैटिंग फ्रेंडली विकेट पे भी पहली बॉल पे आउट हो सकता है और जहां पर कोई नहीं चल रहा होगा ना वहां पर ये एक एक ओवर में चार चार पांच पांच चौके भी लगा सकता है। सो इस तरीके का खिलाड़ी है पृथ्वी शॉ, ग्रैंड लीग के लिए बहुत बढ़िया कैप्टन चॉइस रहेगी और इनके ऊपर ऐसा है अगर आप इन्हें लगातार कैप्टन बनाते हो ग्रैंड लीग में तो काफी अच्छा आपको विन करवा सकते हैं। स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो लेकिन रिस्क बहुत रहता है पृथ्वी शॉ के ऊपर क्योंकि थोड़े से अनप्रिडिक्टेबल प्लेयर रहते हैं। यहां पर केएस भरत है, लास्ट सीजन इनका अच्छा गया था जो Ipl में खेले थे, एक अच्छी ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकती है क्योंकि प्लेयर काफी अच्छा है। आप चाहो तो यहां पर अगर आपको लगता है मुंबई जो है विकेट्स निकाल सकती है अर्ली, सो उस केस में आपको केएस भरत अपनी टीम में रख सकते हो। ऋषभ पंत मुझे लगता है काफी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं in absence of Warner and Mitchell Marsh, दोनों की एब्सेंस में काफी इंपॉर्टेंट जो है वो रहेंगे ऋषभ पंत। कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग के लिए काफी अच्छी चॉइस बन जाती है। सरफराज खान है, ये बहुत रन करके आ रहे हैं यार, ये ना डोमेस्टिक सीजन में रणजी ट्रॉफी में बहुत रन कर रहे हैं, मतलब पिछले एक दो साल में सरफराज खान ने डोमेस्टिक में काफी रन करे हैं, काफी अंडररेटेड बैट्समैन है, लेकिन आपके लिए एक अच्छी ग्रैंड लीग चॉइस बन सकती है, स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे।
रोवमान पोवल है, वेस्ट इंडीज के पावर हिटर हैं। यहां पर इस टीम में देखो, यहां पर रोवमान पोवल, ऋषभ पंत ये इंपॉर्टेंट बन जाते हैं इन मैचेस में, क्योंकि यहां पर जब आ जाएंगे डेविड वार्नर और मिचेल मार्श, उस केस में क्या होगा कि टॉप ऑर्डर जो है वो काफी स्ट्रांग बन जाता है। सो उस केस में रोवमान पोवल, यहां पर सरफराज, इनकी बैटिंग के आने के चांसेस कम बन जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर क्योंकि अभी टॉप ऑर्डर बहुत स्ट्रांग नहीं नजर आ रहा है, क्योंकि टिम सिफर्ट भी इनकंसिस्टेंट प्लेयर रहते हैं most of the time, same है पृथ्वी शॉ, के एस भरत के बाद बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। सो मिडिल ऑर्डर की ना इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा बढ़ जाती है। सो रोवमान पोवल को आप बिल्कुल अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं, फिनिशिंग का रोल करेंगे आपको, प्लस आपको जरूरत आने पर बॉलिंग भी करके दे सकते हैं। यहां पर अक्षर पटेल है जो इंपॉर्टेंट रहेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। जो टीम के लिए न्यू साइनिंग है वो है यहां पर शार्दुल ठाकुर। आप सब जानते हैं लॉर्ड शार्दुल ठाकुर के बारे में, किसी भी मैच में किसी भी ओवर में दो से तीन विकेट निकाल के दे देते हैं और कमाल का प्लेयर है, कमाल का ऑलराउंडर है, सो इंपॉर्टेंट रहेंगे। कुलदीप यादव सिलेक्शन बिल्कुल नहीं होने वाला है, ज्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे, लेकिन न्यू फ्रेंचाइजी है, सो आई होप कि कुलदीप यादव इस साल अच्छा करें। सो आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं, स्पेशली आफ्टरनून मैच है, सो ड्यू का फैक्टर नहीं होगा, सो आफ्टरनून मैचेस में जो है स्पिनर्स को थोड़ी सी मदद मिल सकती है, सो वहां पर कुलदीप यादव फायदा उठा सकते हैं। मुस्तफिजुर रहमान है, खेलते हैं, सो रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा नहीं रहा है, लेकिन अगर पहले दिल्ली बॉलिंग करती है सो डेथ में बॉलिंग करेंगे, सो वहां पर विकेट्स निकाल सकते हैं। सेम है लुंगी एंगीडी का, लुंगी एंगीडी भी आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएंगे और अगर दिल्ली पहले बॉलिंग करती है तो विकेट्स निकाल सकते हैं। अगर ऑप्शंस की बात करें, अगर सपोज करो यहां पर लुंगी एंगीडी या रहमान में से कोई अवेलेबल नहीं है, सो क्या ऑप्शन है? सो उस केस में यहां पर चेतन सकारिया है, जो मुझे लगता है चेतन सकारिया टीम में आ सकते हैं। इवन ऐसा भी हो सकता है कि मुस्तफिजुर की जगह चेतन सकारिया को प्रेफरेंस दे दी जाए। लास्ट ईयर भी दोनों आरआर से खेले थे, राजस्थान से ही दोनों प्लेयर हैं, दोनों अब इस बार जो है वो दिल्ली में आ गए हैं। ललित यादव है जो सरफराज की जगह टीम चाहे अगर स्पिनर एक खिलाना चाहे एक्स्ट्रा बॉलिंग और बैटिंग ऑलराउंडर, तो यहाँ पर ललित यादव को खिला सकती है। खलील अहमद है, सपोज करो मुस्तफिजुर रहमान या इनकी रिपोर्ट नहीं आती है तो फिर दो फास्ट बॉलर जो है चेतन सकारिया और खलील अहमद का ऑप्शन आता है। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर मुस्तफिजुर रहमान है, लुंगी एंगीडी है, लेकिन अगर यहाँ पर दोनों नहीं खेलते, खेलने के चांसेस हैं वैसे, लेकिन अगर नहीं खेलते तो चेतन सकारिया और फिर शार्दुल ठाकुर डेथ में बॉलिंग करेंगे। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो पृथ्वी शॉ, ऋषभ पंत, अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, मुस्तफिजुर रहमान और लुंगी एंगीडी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं दिल्ली की तरफ से। बात कर लेते हैं Mumbai Indians की। सो रोहित शर्मा ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे ईशान किशन के साथ। यार दोनों ही काफी खतरनाक हैं, लेकिन ये भी है Mumbai Indians के पहले के मैचेस, स्टार्टिंग के मैचेस ना बहुत अच्छे नहीं जाते हैं। मोस्टली इनका ये रहता है कि स्टार्टिंग के मैचेस में इतना अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आती, लेकिन जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ता चला जाता है Mumbai Indians अनबीटेबल हो जाती है। तो क्या इस सीजन भी ऐसा होगा वो देखते हैं। सो रोहित शर्मा इंपॉर्टेंट रहेंगे, काफी लोगों के कैप्टन वाइस कैप्टन की आ, कैप्टन करेंगे इनको स्मॉल लीग में, एक अच्छी चॉइस है, आप भी कर सकते हैं। आ, लेकिन पहला मैच है सो थोड़ा सा मुझे लगता है मैं शायद रोहित शर्मा को कैप्टन ना करूं, लेकिन एज अ प्लेयर जरूर अपनी टीम में लेके जाऊंगा। ईशान किशन है, अगेन एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस, क्योंकि आपको विकेट कीपिंग से ही पॉइंट दे देंगे। पैंसठ के एवरेज से खेलते हैं अगेंस्ट दिल्ली, सो एक अच्छा बैटिंग एवरेज भी है यहां पर ईशान किशन का। सूर्य कुमार यादव मुझे लगता है नहीं खेलने वाले हैं, खेलेंगे इस बार, अब आपकी टीम में भी होने चाहिए और स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, लेकिन ये मैच ये मिस करते हुए नजर आ सकते हैं। इनकी जगह अनमोलप्रीत सिंह खेल सकते हैं, जो कि अच्छे हिटर है, जो पंजाब से खेलते हैं, एक अच्छा प्लेयर है जिसके पास स्ट्रोक्स हैं और यहाँ पर अच्छे स्ट्रोक्स लगा सकते हैं। और यहाँ पर आप जो है अगर देखो अनमोलप्रीत सिंह खेलते हैं तो हो सकता है वन डाउन जो है तिलक वर्मा से भी करा लिया जाए, ठीक है, ये चीज का ध्यान रखना है। अनमोल को फिर सेकंड डाउन खिला सकते हैं। यहाँ पर एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन सकती है। तिलक वर्मा हैदराबाद का प्लेयर है, काफी अच्छा प्लेयर है और मुझे लगता है इस सीजन मुंबई से मतलब अगर ये परफॉर्मेंस दे सकते हैं, अगर इनके थोड़ा सा बैक करें ना, ये परफॉर्मेंस दे सकता है और ये प्लेयर नाम बना सकता है। टैलेंटेड खिलाड़ी है और एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएगी। काफी कम लोग इनके बारे में जानते हैं और काफी लोग इन्हें कम ट्राई करने वाले हैं। टिम डेविड इंपॉर्टेंट बन जाएंगे अगर सूर्य कुमार यादव नहीं खेलते हैं, क्योंकि ये जो इनका लास्ट का जो फिनिशिंग है ना, ये काफी स्ट्रांग है। मतलब टिम डेविड हो गया, कायरन पोलार्ड हो गया, डैनियल सैम्स, ये तीनों ही अच्छे छक्के एंड में लगा सकते हैं और टिम डेविड तो थर्ड डाउन तक खेलने की बैटिंग इनकी आ सकती है। सो एक अच्छी पिक बन जाएगी स्मॉल लीग में। कैरन पोलार्ड की कोई इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है और अगर यहां पर सूर्य कुमार यादव नहीं खेलते तो मिडिल ऑर्डर जो है वो थोड़ा सा इनएक्सपीरियंस नजर आ रहा है, सो वहां पर पोलार्ड जो है वो अच्छी एंड में आके फिनिशिंग कर सकते हैं और जरूरत आने पर बॉलिंग भी कर सकते हैं। सो डिफरेंशियल प्लेयर मतलब बढ़िया प्लेयर रहेंगे, आप कैरन पोलार्ड को स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं। डैनियल सैम्स की बात करें सो डैनियल सैम्स इस इस मैच में मुझे लगता है विकेट्स निकाल सकते हैं। सो और आ, आपको एंड में आके बैटिंग भी करके दे सकते हैं। सो सेवन यानी कि फिफ्थ डाउन आ रहे हैं, so as a bowling allrounder खेल रहे हैं, लेकिन ये बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं इस टीम में। सो एक अच्छी चॉइस रहेगी। ग्रैंड लीग में इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं आप, स्पेशली अगर मुंबई की पहले बॉलिंग आती है तो। मुरुगन अश्विन काफी अच्छा लेग स्पिनर है, लेकिन इन्हें बहुत ज्यादा मतलब काफी सालों से भी खेल रहे हैं, लेकिन इतना ज्यादा हाइप इन्हें क्रिएट नहीं हुई है, लेकिन ये अपना काम कर जाते हैं। काफी अच्छी टर्न है इनके पास और आफ्टरनून मैच में एक बहुत अच्छे डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन सकते हैं। जसप्रीत बुमराह नो डाउट आपकी टीम में होने चाहिए और मुंबई अगर पहले बॉलिंग करती है तो आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। टाइमन मिल्स मुझे लगता है ये मैच खेल आ, खेलने चाहिए यहाँ पर और जसप्रीत बुमराह के साथ एक अच्छा ना डेथ बॉलिंग कॉम्बिनेशन बन जाएगा, क्योंकि टाइमन मिल्स भी काफी अच्छे डेथ बॉलर है और जो विकेट्स निकाल सकते हैं। Ipl में वापसी कर रहे हैं, पहले जब खेले थे तो काफी महंगे बिके थे, तब परफॉर्मेंस नहीं आएगी, तो इस बार परफॉर्मेंस देना चाहेंगे और काफी अच्छी आपके लिए चॉइस बन जाएगी स्मॉल लीग टीम में। और ग्रैंड लीग में आप इनको भी कैप्टन ट्राई कर सकते हैं अगर टीम पहले कैप्टन वाइस कैप्टन और टीम की पहले बॉलिंग आती है उस केस में, क्योंकि वहां पर ये डेथ में विकेट निकाल सकते हैं। जयदेव उनादकट मुझे लगता है खेलने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी स्टार्टिंग में डेथ बॉलर यहाँ पर हैं जो है जसप्रीत बुमराह और टाइमल मिल्स। सो स्टार्टिंग में जयदेव उनादकट जो है वो बॉलिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। और ये जिस तरीके का खिलाड़ी है ना, ये विकेट अगर या तो स्टार्टिंग में ही निकाल लेता है या फिर ये इनकी पिटाई होती है, फिर इन्हें दो से तीन ओवर मिलते हैं, चार ओवर मिलते भी नहीं है। और यहां पर इनका जो बैटल रहेगा ना वो यहाँ पर पृथ्वी शॉ, इनके साथ इनकी बैटिंग देखने में, मतलब ये कॉन्टेस्ट देखने में मजा आएगा अगर यहाँ पर उनादकट खेलते हैं, क्योंकि यहाँ पर पृथ्वी शॉ जो है जयदेव के पास बहुत ज़्यादा स्पीड नहीं है, ठीक है। सो वहाँ पर इनके ऊपर चौकों की बरसात कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जयदेव उनादकट भी पृथ्वी शॉ का विकेट निकाल सकते हैं। सो अगर आप जयदेव उनादकट को अपनी टीम में लोगे सो पृथ्वी शॉ ना लेना ग्रैंड लीग में, और पृथ्वी शॉ लेते हो सो उनादकट को अपनी टीम में ना लेना, ठीक है। सो यहाँ पर डेथ बॉलर की बात करें सो जसप्रीत बुमराह और टाइमल मिल्स हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो यहाँ पर रोहित शर्मा, ईशान किशन, सूर्य कुमार खेलते हैं, सो ऑफकोर्स वो हैं ही। पोलार्ड हैं, सैम्स हैं, बुमराह और मिल्स जो हैं इस टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं small league captain vice captain किस क्या बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। सो रोहित शर्मा काफी लोग ट्राई करने वाले हैं, दोनों विकेट कीपर यानी कि ऋषभ पंत और ईशान किशन और जसप्रीत बुमराह जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे। सो ये कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाते हैं। Grand league captain vice captain Prithvi Shaw काफी अच्छी चॉइस है, ये प्लेयर मुझे भी ग्रैंड लीग विन करा चुका है, आपको भी करा सकता है, क्योंकि ये प्लेयर इनकंसिस्टेंट है, इनका जो सिलेक्शन है ये दो मैच में फ्लॉप होएंगे, इनका सिलेक्शन डिप एकदम मार जाएगा, फिर ये एक आधे में रन कर देंगे, फिर दो में फ्लॉप हो जाएंगे, इसी तरीके से पृथ्वी शॉ खेलते हैं। सो यहां पर पृथ्वी शॉ ग्रैंड लीग के लिए अच्छी चॉइस बन जाएगी कैप्टन की। टाइमल मिल्स अगर टीम पहले बॉलिंग करती है तो टाइमल मिल्स अच्छी चॉइस बन जाएंगे, और डैनियल सैम्स भी जो ऑलराउंडर की का रोल कर सकते हैं, मुझे लगता है अच्छे कैप्टन ग्रैंड लीग के कैप्टन बन सकते हैं। बात करते हैं विनर कौन हो सकता है इस मैच का। सो यार काफी तगड़ा मुकाबला है दिल्ली मुंबई, सो यहाँ पर काफी अच्छा मुकाबला है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि दिल्ली को थोड़ा सा एज रहेगा, इवन दो टीम जो है वो मुंबई की स्ट्रांग नजर आ रही है, बट स्टिल स्टार्टिंग के मैचेस में मुंबई की परफॉर्मेंस जो है वो टेक टाइम लेती है एक बार सेटल होने में, और एक बार हो जाए फिर ये हारती नहीं है, लेकिन स्टार्टिंग का मैच है तो दिल्ली को मुझे लगता है हल्का सा फेवर मैं करूंगा, लेकिन मुंबई काफी स्ट्रांग है। आप कमेंट करके जरूर बताना आपके हिसाब से कौन सी टीम ये वाला मैच विन कर सकती है। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में यहाँ पर ईशान किशन है और साथ के साथ यहाँ पर ऋषभ पंत हैं, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। और दो डिफरेंशियल प्लेयर जिनका सिलेक्शन नहीं है वो है टिम सिफर्ट, लेकिन अगर ये खेलते हैं तो इनका सिलेक्शन जो है अच्छा खासा हो सकता है क्योंकि क्रेडिट भी काफी कम है, लेकिन यहाँ पर श्रीकर भरत का कम रहेगा सिलेक्शन और ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं। अभी के लिए मैंने यहाँ पर ईशान किशन और ऋषभ पंत दोनों के साथ मैं यहाँ पर गया हूं। अब बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में। सो बैटिंग सेक्शन में अगर सूर्य कुमार खेलते हैं तो मेरी टीम में होंगे, लेकिन मुझे लग नहीं रहा है कि फर्स्ट मैच में शायद नहीं खेलेंगे क्योंकि अभी भी इंजरी से रिकवर कर रहे हैं। सो चांसेस कम है, लेकिन खेलते हैं सो इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपकी टीम में होने चाहिए। सो अभी के लिए दो प्लेयर मैं लेके जा रहा हूं वो यहाँ पर पृथ्वी शॉ हैं और रोहित शर्मा दोनों के साथ मैं यहाँ पर जा रहा हूँ। यहाँ पर रोवमान पोवल काफ़ी अच्छी चॉइस है जो ले सकते हो। टिम, टिम डेविड काफ़ी अच्छी चॉइस है। सरफराज जो है ये एक लोअर ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, सो ग्रैंड लीग के लिए दो खिलाड़ी जो खेल सकते हैं अगर सूर्य कुमार नहीं खेलते सो अनमोलप्रीत सिंह और यहाँ पर तिलक वर्मा। तिलक वर्मा एक अच्छा आपको बैट्समैन जो है इस सीजन आपको अच्छा करके दे सकता है, सो ध्यान रखना है इस चीज़ का। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर टिम डेविड के साथ गया हूँ। चलिए चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। मिचेल मार्श मुझे लगता है अगर जब खेलेंगे ना यार एक कमाल का प्लेयर है, सो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ, देखते हैं मिचेल मार्श कैसा करते हैं, लेकिन स्टार्टिंग के मैचेस में नहीं खेलेंगे। तो यहाँ पर मैंने किसको लिया है, यहाँ पर दो प्लेयर को जो मैं लेके जा रहा हूँ वो है अक्षर पटेल और यहाँ पर डैनियल सैम्स, कैरन पोलार्ड है जिसको आप अपनी टीम में बिल्कुल ले सकते हो, किसी भी मैच में धमाका कर सकते हैं। यहाँ पर फेबियन एलन है, अगर खेल जाते हैं सपोज करो टीम जो है मिल्स की जगह इनको यहाँ पर मौका दे दे, मुझे मुश्किल लग रहा है, लेकिन अगर खेल जाते हैं तो आपको बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग हर तरीके से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। ललित यादव एक अच्छा जो है बैटिंग ऑलराउंडर हम कह सकते हैं, एक अच्छा प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। ब्रूइस जो है खेलने के चांसेस जो है कम है। बेबी एबी डिविलियर्स खेलेंगे, सो इनकी बैटिंग देखने के लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ, खेलेंगे सो मजा आएगा इनकी बैटिंग देखने में। यहाँ पर संजय यादव भी हैं, काफ़ी अच्छा ये ऑलराउंडर है, खेल जाए आपको देख किसी भी मैच में आपको दिखे खेलता हुआ, बढ़िया प्लेयर आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएगा। चलिए अभी के लिए बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं। सो यहाँ पर मैं बुमराह के साथ जा रहा हूँ, यहाँ पर मैं टाइमल मिल्स के साथ जा रहा हूँ। सो दोनों ही डेथ में बॉलिंग करेंगे। यहाँ पर मैं शार्दुल ठाकुर के साथ भी मैं गया हूँ। अब हमारे पास एट क्रेडिट बच रहा है। सो यहाँ पर अगर हम ठाकुर नहीं लेते, अगर सपोज करो यहाँ पर लुंगी एंगीडी और यहाँ पर मुस्तफिजुर रहमान दोनों खेल जाते हैं, तो उस केस में हम दोनों को ले लेंगे, फिर ठाकुर को नहीं ले पाएंगे क्योंकि क्रेडिट का इशू आ जाएगा। लेकिन यहां पर अभी के लिए मैंने ठाकुर को लिया है। आ, फिर ऑप्शन क्या क्या बचते हैं वो देख लेते हैं। चेतन सकारिया खेलते हैं सो और पहले बॉलिंग करते हुए, सो यहां पर एक अच्छी प्लेयर बन सकते हैं जो विकेट निकाल सकते हैं। लुंगी एंगीडी और मुस्तफिजुर रहमान तो इंपॉर्टेंट है, एंगीडी स्पेशली। यहाँ पर उनाटकट हैं जो एट एंड हाफ क्रेडिट में मिल रहे हैं, डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन सकते हैं। कुलदीप यादव और मुरुगन अश्विन कोई ट्राई नहीं कर रहा है, काफी कम लोग ट्राई करेंगे। आफ्टरनून मैचेस यहाँ पर अच्छा कर सकते हैं स्पिनर्स, तो इस चीज का भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पर जो मेरी जो अब लास्ट पिक जो बचती है यहाँ पर टाइमर मिल्स, तो एट राइट में कोई खास ऑप्शन अवेलेबल नहीं है बॉलिंग सेक्शन से। यहाँ पर अगर बेजल थम्पी टीम अगर मौका दे दे यहाँ पर उनाटकट की जगह, तो आप बेजल थम्पी को ट्राई कर सकते हैं। लेकिन एट क्रेडिट में अभी के लिए हमारे पास जो ऑप्शन आ रहे हैं वो यहाँ पर है अनमोल प्रीत सिंह खेलते हैं, तिलक वर्मा और यहाँ पर जो है टिम सिफर्ट। सो मैं अभी के लिए जो है मैंने तिलक वर्मा को लिया है। यहाँ पर टिम सिफर्ट अगर खेलते हैं तो टिम सिफर्ट को भी ले सकते हैं। ये जो फाइनल पिक है ये डिपेंड करेगा कि लाइनअप क्या रहती है, सो वो आपको फाइनल टीम में टेलीग्राम पर बता दूंगा। सो अभी के लिए जो है ये टीम बन रही है स्मॉल लीग की, इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं depending upon lineup and toss. Captain vice captain की बात कर लेते हैं। सो मैं इस मैच में जो है कैप्टन बनाने वाला हूं ऋषभ पंत को, वाइस कैप्टन जो है मैं ईशान किशन के साथ जा रहा हूं। रोहित शर्मा काफी अच्छे ऑप्शन है यहाँ पर, बुमराह काफी अच्छे ऑप्शन है, डैनियल सैम्स भी एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। तो ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। ग्रैंड लीग के लिए अगर आप चाहते हो तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें मल्टीपल टीम्स के आपको ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन दे दूंगा। अगर आप लोग चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाओ, Fantasy Fortune लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.